Hello guys, PRATIK here. तो आज हम बहुत सारी bodybuilding industry की न्यूज़ के बारे में बात करेंगे। तो आज की सबसे पहले न्यूज़ निकल कर आई है Patrick moore की तरफ से। मैं सबसे पहले ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं है, ऐसी बातें bodybuilding industry में चल रही है। तो Patrick moore tampa pro में कम्पीट कर सकते हैं क्योंकि हमने उनकी करंट कुछ अपडेट्स देखी, उसमें अगर हम उनकी करंट कंडीशनिंग देखें तो यही कंक्लूजन पर आते हैं कि हाँ, पैट्रिक कंप्लीट कर सकते हैं। तो अगर ऐसा होता है तो इस tampa pro की लिस्ट में एक और टॉप नाम जुड़ जाएगा। इस शो में hunter labrada और iain valliere जैसे रेप्यूटेड बॉडी बिल्डर कम्पीट कर रहे हैं, तो पैट्रिक का नाम जुड़ने से कंपटीशन का लेवल नो डाउट बढ़ जाएगा। तो tampa pro के रिगार्डिंग एक कंफ्यूजन है। तीन चार लोगों ने मुझे मैसेज भी किया कि इस लिस्ट में तो iain valliere का नाम ही नहीं है। तो सबसे पहले आपको मैं ये बता देना चाहता हूँ कि ये कोई फाइनल लिस्ट नहीं है, इसके बाद जो लिस्ट आएगी वो फाइनल लिस्ट होगी, तो उस लिस्ट में उनका नाम ऐड हो जाएगा। तो उसी लिस्ट आने के बाद Patrick moore compete करेंगे या नहीं, इसका भी फैसला हो जाएगा। तो सेकंड न्यूज़ है big ramy की तरफ से। तो जैसे मैंने कल के वीडियो में कहा था, big ramy इस साल कम्पीट नहीं करेंगे, वो डायरेक्टली अगले साल कम बैक करेंगे। पर big ramy ने Instagram पर एक पोस्ट डालकर इसे क्लियर आउट कर दिया। इसमें वो लिखते हैं, बहुत सारे लोगों ने मेरा वीडियो देखा, thanks for that and nice comments. मुझे कुछ क्लियर करना है। मैंने उस वीडियो में बोला था रिगार्डिंग करंट कोरोना सिचुएशन, पूरी वर्ल्ड की बॉर्डर्स बंद हैं, पर मैं अपना प्रेप स्टार्ट कर रहा हूँ to be jump for any show that made before Olympia, hopefully before December. मतलब big ramy पिछले वीडियो में कहना चाह रहे थे कि इस कोरोना की वजह से बॉर्डर्स बंद हैं, तो शो होने की गारंटी भी बहुत कम है, तो उनका खेलना मुश्किल हो सकता है, तो इसीलिए अगले साल ही देखेंगे। पर अगर शोज होंगे तो वो ज़रूर कम्पीट कर सकते हैं। तो इन्हीं बातों को क्लैरिफाई करते हुए big ramy ने ये पोस्ट डाली थी। तो ये सुनकर अच्छा लगा कि big ramy compete करना चाहते हैं। tampa pro से रिलेटेड सेकंड अपडेट है hunter labrada की तरफ से। मुझे तो पर्सनली फिजिक में कोई कमी नहीं दिखाई दे रही है। All body parts are on point. Arms का डेवलपमेंट अच्छा है, बाइसेप और ट्राइसेप का सेपरेशन भी बहुत बढ़िया है और फोर आर्म्स भी साइज में बहुत बड़े हैं। फोर पैक एब्स एकदम परफेक्ट सेपरेशन के साथ अच्छे लग रहे हैं। लेग्स में साइज और सेपरेशन का बहुत सही कॉम्बिनेशन है। पर हाँ, बैक में थोड़ी सी साइज और डेवलपमेंट की कमी है। पर यह उनका प्रो डेब्यू है, तो जब वो और ज़्यादा मैच्योर हो जाएंगे तो ज़रूर इसको भी इम्प्रूव कर लेंगे। tampa pro से ही तीसरा अपडेट है iain valliere की तरफ से। इस physique update को देखकर मुंह से एक ही बात निकलती है, एब्सोल्यूट मॉन्स्टर। iain valliere का करंट वेट 270-280 के बीच होगा ही, तो आप ही बताइए इतने ज़्यादा स्टेज वेट पर किसकी इतनी स्मॉल वेस्ट है। और सिर्फ आप उनके आर्म्स की तरफ देखो, उनके आर्म्स उनके लेट्स को ओवरशैडो कर दे रहे हैं, इसी की वजह से उनके लेट्स उभर कर नहीं आ पाते। फिर भी आप शोल्डर टू वेस्ट रेशियो देखो, परफेक्ट वी टेपर। तो इन तीनों बॉडी बिल्डर्स में कौन tampa pro को जीतेगा जरूर कमेंट करना। तो नेक्स्ट न्यूज़ है logan Franklin की तरफ से। उन्होंने भी अपनी करंट physique update शेयर करी है। तो आपको मैंने पहले ही बताया था कि logan Franklin न्यूयॉर्क प्रो में कम्पीट करने वाले हैं।
तो उसके हिसाब से लोगन ऑन ट्रैक चल रहे हैं। बाइसेप में पीक अच्छी है, वैक्यूम भी बहुत बढ़िया है, लेग्स और काफ भी साइज में बड़े हैं, स्मॉल वेस्ट और परफेक्ट ऑब्लिक्स मसल। तो आपको शायद पता होगा कि logan Franklin और cris Bumstead इन दोनों के बीच में एक काइंड ऑफ लड़ाई हो गई थी कि किसकी फिजिक बेहतर है। एब्सोल्युटली लोगन के पास पोटेंशियल है, पर करंट फिजिक को देखकर ऐसा लगता है कि cris Bumstead के वो 50% भी नहीं है। हाँ, फ्यूचर में वो जरूर cris Bumstead को टक्कर दे सकते हैं, पर इस फिजिक के साथ बिल्कुल नहीं। तो लास्ट न्यूज़ है shaun clarida की तरफ से। तो shaun clarida ने अपने Instagram पर अपने एक physique update शेयर करी है। 2019 के ओलंपिया के लिए उन्होंने 190 एलबीएस से अपना प्रेप स्टार्ट करा था और 169 एलबीएस पर कंप्लीट किया था। पर इस प्रेप में अभी उनका करंट वेट है 200 एलबीएस। इस वेट से वो अपना प्रेप स्टार्ट करेंगे और ओलंपिया में इस साल 180 एलबीएस पर कंप्लीट करेंगे, मतलब पिछले साल के मुकाबले 11 एलबीएस ज्यादा मसल्स। सिर्फ हम यही एक्सपेक्ट करते हैं कि ज्यादा मसल्स के बदले वो अपनी कंडीशनिंग खो ना दे। shaun clarida अपनी कंडीशनिंग की वजह से ही पिछले साल थर्ड नंबर पर रहे थे। तो यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर देना और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर देना। और अगर आपके पास बॉडी बिल्डिंग फील्ड से रिलेटेड कोई न्यूज़ है तो हमें Instagram पर शेयर कर देना। Instagram के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.